आज मैं बहुत ही एक ज़रूरी इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आपको जानकारी देने वाली हूँ। अक्सर ये समस्या बहुत लोगों को आ रही है और मुझे इस पर काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे, इनफैक्ट काफ़ी सारी रिक्वेस्ट भी आई थी कि इस पर मैं ज़रूर से वीडियो बनाऊँ। वो टॉपिक है कि अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति आ जाए एज अ गेस्ट, या कोई भी जिसकी एनर्जी बहुत ही ज़्यादा मतलब negative है, ये जो आपके लिए बुरा सोचता है, या कोई ऐसा व्यक्ति आपको कोई गिफ्ट दे देता है या खाने की चीज़ आपको दे देता है जिसकी एनर्जी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि आप ये जानते हैं कि जो भी हम कई बार तोहफे लेते हैं या खाने की चीज़ लेते हैं उसमें भी कई बार वो एनर्जीज कैरी फॉरवर्ड होती है और हम पे उसका असर होता है। कई बार ऐसा भी होता है ना कि कोई व्यक्ति आपके घर में आता है और उसके जाने के बाद अचानक से आपके घर में झगड़े शुरू हो जाते हैं, अशांति शुरू हो जाती है, होता है ना ऐसा बहुत बार। तो आज उसके बारे में आपको मैं बहुत ही अच्छा उपाय बताने वाली हूँ, तो बिल्कुल फिक्र ना करें। सब्सक्राइब कीजिए induuji ke remedies चैनल को और बेल आइकन प्रेस कीजिए रेगुलर लाइव रेमेडीज़ के लिए। नमस्कार, मैं Indu Ahuja, crystal ball gazer, pendulum dowser, vastu expert और न्यूमरोलॉजिस्ट आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज जो मैं आपको टॉपिक की जानकारी दूंगी ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये डेली लाइफ में हमें बहुत ज़्यादा काम भी आएगी। इसके साथ साथ आप ये भी देखेंगे कि जब भी आप ये उपाय करेंगे ना तो आपके घर में सुख शांति आने लग जाएगी, वास्तु दोष में बहुत ज़्यादा कमी आप महसूस करेंगे, आपको लगेगा घर में अब बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है, पैसे भी टिक रहे हैं, कर्जे की अगर समस्या वो भी आपकी दूर हो सकती है। बिना वजह ही अगर घर में झगड़े होते रहते हैं तो वो भी अब बंद हो जाएंगे। सेहत अगर आपकी ख़राब रहती है तो उसमें भी सुधार आने लग जाएगा। देखिए, कर्मास तो हमें अपने करने ही करने हैं, उसी के साथ साथ इस उपाय को भी अगर आप करते हैं तो एज अ सपोर्ट वो काम करते हैं। तो आपको सबसे पहला जो उपाय करना है मैं आपको बताने वाली हूँ, बहुत ही आसान उपाय जो कि आप ओवरऑल सभी मेंबर्स के लिए कर सकते हैं, अपने घर के लिए कर सकते हैं। आप देखेंगे कि घर में सुख शांति आने लग जाएगी, घर में बरकत होने लग जाएगी। आपको उपाय के रूप में क्या करना है, कोई भी आप बॉटल ले लीजिए, ठीक है। अगर वो कांच की बॉटल होगी तो वो ज़्यादा अच्छा है, कोई भी ढक्कन हो, कोई भी रंग का हो, कोई मायने नहीं रखता, भले वो पुरानी बोतल हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बड़ी छोटी जैसे आपको समझ में आए। लेकिन उसको अच्छे से साफ कर ले, पानी से धो ले, अच्छे से उसको धूप में सुखा ले। जब वो बॉटल आपकी तैयार हो जाए, इसमें अब आपको क्या करना है, नौ कीलें डालनी है।
नौ लोहे की आप या तो कीले डाल दें या नौ स्टील की देखिए कीले आती है वो भी आप डाल सकते हैं, या नौ सुइयां आप डाल सकते हैं, या तो नौ ऑलपिन डाल सकते हैं। ऑलपिन जिसको बोलते हैं ना, जो हम टाचनी की तरह इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें से कोई भी आप ये नौ डाल दीजिए। सबसे पहले आप ये बॉटल के अंदर डाल देंगे, ठीक है। अब इसके अंदर आपको तीन चीज़ें और डालनी है। आप ये कितनी भी मात्रा ले सकते हैं, आप तीनों इक्वल भी ले सकते हैं। सबसे पहला नमक, दूसरा चावल, तीसरा शक्कर। नमक आप कोई भी ले सकते हैं, खाने वाला भी ले सकते हैं, चावल भी आप कोई भी ले सकते हैं, पूरे टुकड़े जैसे समझ में आए, और शक्कर यानी कि चीनी। ये तीनों चीज़ें आप मिक्स कर दें और इसको अब इस बॉटल में या जार में आप भर देंगे। ओके, जो मैंने आज आपको उपाय बताया ये पूरे दिन में कभी भी कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। अब आपने ये भर लिया। अब भरने के बाद इसके ढक्कन को टाइट बंद कर लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ी भी इसमें हवा जाने की संभावना है तो आप क्या कर सकते हैं, कोई भी मोमबत्ती ले लीजिए, उसकी थोड़ी सी मोम को पिघला दीजिए या जला दीजिए। जलाने के बाद जो उसमें से मोम निकलेगी ना, उस मोम से आप ढक्कन को सील कर दीजिए ताकि वो पूरी तरह से पैक हो जाए, उसमें हवा ना जा पाए। ओके, ये आपने बॉटल तैयार कर ली। अब आपको क्या करना है, इस बॉटल को हाथ में पकड़ना है और हाथ में पकड़ने के बाद आपको ये बोलना है कि जो भी negative एनर्जी है, जो भी तकलीफें हैं मेरे और मेरे परिवार की, वो सब इसके अंदर समा जाए। हमारे घर में हमेशा प्यार बना रहे, सबकी सेहत अच्छी रहे, पैसे की बरकत रहे, व्यापार अच्छे से चलने लग जाए या वो चल रहा है। आप इसको प्रेजेंट टेंस में भी बोल सकते हैं, ठीक है, जैसे कि वो चीज़ हो रही है, हम सबकी सेहत अच्छी हो गई है, हमारा व्यापार बहुत अच्छे से चल रहा है। इस तरीके से वो सारी चीज़ें आपको बोल दिया। मतलब आपने negative रिमूवल के लिए भी बोल दिया, आपने प्रेजेंट टेंस में अपनी इच्छा भी बोल दी। जिस किसी के लिए भी आप घर के मेंबर्स के लिए बोलना चाहते हैं, आप सभी के लिए बोल दीजिए। अब आप इसको कहीं पे भी छुपा के रख दें। आप इसको रसोई घर में भी छुपा के रख सकते हैं, कहीं पे भी जहां आपको समझ में आए आप इसको छुपा के रख सकते हैं, ठीक है। पूरे दिन में कभी भी करेंगे। बस इसको रख के भूल जाना है छः महीने के लिए। इसको बार-बार आपको छूना नहीं है, ना ही हिलाने की आपको ज़रूरत है। साफ सफाई कभी आप करते तो ठीक है, आपने उस वक्त हटा के साफ सफाई कर ली, ठीक है, लेकिन आप इसको छः महीने में वापस से दोबारा चेंज करेंगे। यानी कि उस बॉटल को आप खोलेंगे, उसके अंदर की जो भी सामग्री आप इसको किसी पेड़ के नीचे या मिट्टी में जाके घर के बाहर जाके डाल आएंगे, क्योंकि उसमें सारी negativity एब्जॉर्ब हो चुकी है। ओके, तो घर के अंदर नहीं रखेंगे, घर के बाहर कहीं पे भी आप इसको डालेंगे। वापस दोबारा किसी भी दिन, किसी भी समय, उसी दिन या कभी भी आफ्टर गैप जब भी आपको समझ में, वही प्रोसीजर आप फॉलो करेंगे।
ये हुआ ओवरऑल मैंने सबके लिए बताया। अब मैं आपको बताती हूँ, सपोज आपको कोई gifts देता है तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए। चाहे आप सपोज शादी का कोई फंक्शन है या कोई भी फंक्शन है, तो आता है ना अक्सर लोग हमें गिफ्ट देते हैं या किसी के घर पे गए तो गिफ्ट देते हैं, होता है ना। तो अब आपको क्या करना है, अब आप गिफ्ट खोलना चाहे तो खोल सकते हैं, नहीं खोलना चाहे तो जैसे भी आपको समझ में, दोनों तरीके से मैं आपको बता देती हूँ। गिफ्ट आप लेके आए, चाहे तो सेम डे अगर आप करेंगे तो बहुत अच्छा, नहीं तो नेक्स्ट डे भी आप कर सकते हैं। आपको गिफ्ट लेके आनी है, या अगर बहुत सारे गिफ्ट है तो सबको इकट्ठा आप रख दें। इकट्ठा रखने के बाद अगर आपके पास गंगा जल है तो वो गंगा जल पूरे पे छिड़क दीजिए, ठीक है, कैसे भी आप छिड़क दीजिए। छिड़कने के बाद आप जो भी भगवान को, गुरु को मानते हैं, आप उनको याद कर लीजिए। गंगा जल नहीं है तो घर में पानी तो होगा ही, थोड़ा सा पानी हाथ में ले लीजिए, भगवान का नाम या गुरु का नाम लीजिए और पानी उसके ऊपर छिड़क दीजिए। इससे क्या होगा, जो भी एनर्जीज उसके अंदर होगी इमीडिएटली ये आपके पानी डालने से वो एनर्जी ब्रेक हो जाएगी। वहीं के वहीं घर के अंदर ही आप ये कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कहीं पे भी आप इसको रख के कर सकते हैं, ज़मीन पे, टेबल पे, जहाँ समझ में आए, ठीक है, पूरे दिन में कभी भी कर सकते हैं। अब ये छिड़क दिया, अब आपको ये बोलना है कि ये जो भी gifts है ना, ये पूरी तरह से आप बरकत वाली हो गई है, ये बरकत वाली हो गई, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी वाली हो गई है। बस इतना ही बोलना है आपको, सिंपल एज सच। चाहे किसी ने भी इंटेंशन से आपको बुरी नीयत से भी वो गिफ्ट अगर दिया भी होगा या सामने वाला व्यक्ति कितना ही बुरा होगा, उसका असर आप पे नहीं होगा, क्योंकि वहीं पे वो एनर्जी ब्रेक हो गई। तो बिल्कुल आपको फिक्र करने वाली बात नहीं। अब बारी आती है खाने की बारी। होता है ना, बहुत बार आते हैं कि हमें डाउट होता है कि पता नहीं ये व्यक्ति कुछ कर तो नहीं रहा है या उसमें कोई negative एनर्जी तो नहीं है, पता नहीं किस वाइब्रेशन से हमें खिला रहा है, ये खाने के बाद मेरी तबीयत खराब हो गई, होता है ना ऐसा अक्सर। अब आपको क्या करना है, जैसे सपोज कोई, कई बार ऐसा होता है कि कोई फोर्सफुली आपको खिलाने जाता है, है ना, तो उस वक्त आप क्या करें, जैसे ही आपको खिलाने जाए इमीडिएटली आप मन में बोल दें ये अमृत है, ये अमृत है, ये अमृत है, ये अमृत है, ये अमृत है। बस इतना ही बोलना है, ये पवित्र है, ये अमृत है, मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूँ। बस मन में ऐसे बोलते चले जाएं, भले आपके वो मुंह में रहे, आप ये बोल दें और उसके बाद उसको निगल लें, कोई दिक्कत नहीं है। किसी ने आपको खाने की कोई चीज़ दे तो उस खाने की चीज़ पे आप ये बोल दीजिए, उसके बाद ये पूरी तरह से इसकी नेगेटिविटी ब्रेक हो जाएगी, आप आराम से इसको खा सकते हैं या कोई चीज़ पीने की दी तो आप पी भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनफैक्ट मैं तो आपको बोलूँगी कई बार जब आप मार्केट से शॉपिंग करके आते हैं ना, तो देखिए आजकल तो रेडीमेड जूसेस भी लेते हैं, हालांकि उसको अवॉइड करना चाहिए, फ्रेश जूसेस अच्छे रहते हैं, लेकिन लिक्विड की चीज़ें जैसे सॉस हो गया या कोई भी जूसेस हो गए, कुछ भी, या पानी की बॉटल ही आप लेके आए, तो ज़रूरी नहीं कि आपने ही उस पर हाथ लगाया, उस पर कई लोगों ने हाथ लगाया होगा। जब हम मॉल्स में जाते हैं तो देखिए कई लोग उस पर हाथ भी लगाते हैं, हाथ लगाते हैं ना, तो क्या होता है उसमें जो भी उनकी फीलिंग्स होती है, हमारी फीलिंग्स होती है, वो इमीडिएट उसमें ट्रांसफ़र हो जाती है। भले आपने पढ़ा उस पर रेट आपने पढ़ा या उसके बारे में पढ़ा, तो उसको चीज़ को कितने लोगों ने हाथ लगाया होगा, है ना, जब वो बन के आया होगा उसके बाद बहुत लोगों के हाथ लगे हैं, तो ऐसे में आपको एनर्जी ब्रेक करना बहुत ही ज़रूरी है। सिंपल एज सच, उस पर आप पानी छिड़क दीजिए, हाथ में पानी बोल के ओवरऑल जितना भी आपका राशन है उस पर हल्का पानी छिड़क दीजिए, या तो आप ऐसा बोल देंगे कि ये सारा खाना पवित्र है, अमृत है, इससे हम सब स्वस्थ रहेंगे और हम सब स्वस्थ हो जाएंगे। बस इतना ही आपको बोलना है। बहुत ही सिंपल रेमेडीज है, आपको सुनने में ये बहुत ही मामूली छोटी सी लग सकती है, लेकिन ये बहुत ही स्ट्रांग और बहुत ही पावरफुल है। एक बार इसको आप करके देखिएगा, खुद ही आप मुझे बहुत जल्द यहाँ पे कमेंट करके बताएंगे कि वाकई में परिवर्तन आने लग गया है। तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक wish you all the best, God bless you, नमस्कार।